Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. एक और इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट जॉब अपडेट को लेकर मैं आप लोगों के बीच में फिर से उपस्थित हूँ। कार्यालय जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग जिला महासमुंद छत्तीसगढ़ के अंतर्गत विभिन्न रिक्त पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना जारी किया गया है। आज के हमारे इस वीडियो में हम कार्यालय जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग जिला महासमुंद छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जारी इस भर्ती अधिसूचना के संबंध में आप लोगों को जानकारी प्रदान करने वाले हैं। तो इससे जुड़ी विस्तृत जानकारी के लिए इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। तो चलिए देर न करते हुए आज का यह इंपॉर्टेंट वीडियो शुरू करते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य बाल संरक्षण समिति संचालनालय महिला एवं बाल विकास विभाग नवा रायपुर अटल नगर का पत्र क्रमांक one five two one eight nine four two A two three two four Raipur दिनांक उन्नीस पाँच दो हज़ार तेईस के अंतर्गत किशोर न्याय अधिनियम 2015 तथा संशोधित 2021 के प्रभावी क्रियान्वयन एवं बच्चों के सर्वोत्तम हित के लिए संचालित मिशन वात्सल्य एकीकृत बाल संरक्षण योजना की संवेदनशील प्रकृति को दृष्टिगत रखते हुए रिक्त पदों की संविदा भर्ती हेतु पात्र आवेदकों से दिनांक 13 जुलाई 2023 तक कार्यालयीन समय शाम पाँच बजे तक कार्यालय जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग महासमुंद में पंजीकृत डाक के माध्यम से आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। वहीं रिक्त पदों के विवरण के संबंध में बात करें तो वह निम्न प्रकार से है। रिक्त पदों का नाम संरक्षण अधिकारी संस्थागत देखरेख के, इसमें एक मुश्त संविदा वेतन प्रतिमाह की बात करें तो संरक्षण अधिकारी के लिए सत्ताईस हज़ार आठ सौ चार रुपये प्रति माह निर्धारित किया गया है। वहीं पद संख्या व संवर्ग की बात करें तो संरक्षण अधिकारी के एक रिक्त पद के लिए अधिसूचना जारी किया गया है, जो कि अनारक्षित वर्ग में रखा गया है। वहीं अगला जो पद है वह है विधिक सह परिवीक्षा अधिकारी का, जिसके लिए सत्ताईस हज़ार आठ सौ चार रुपये एक मुश्त संविदा वेतन प्रतिमाह निर्धारित किया गया है। वही पदों की संख्या की बात करें तो विधिक सह परिवीक्षा अधिकारी के कुल एक रिक्त पद पर भर्ती के लिए अधिसूचना जारी किया गया है, जिसे अनारक्षित वर्ग में रखा गया है। वहीं अगला जो पद है वह है परामर्शदाता का। तो परामर्शदाता के वेतन की बात करें तो अट्ठारह हज़ार पाँच सौ छत्तीस रुपये एक मुश्त संविदा वेतन प्रतिमाह निर्धारित किया गया है। वही पदों की संख्या की बात करें तो परामर्शदाता के कुल एक रिक्त पद के लिए विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी किया गया है। अगला जो पद है वह है सहायक सह कंप्यूटर ऑपरेटर का।
इसमें एक मुफ्त संविदा वेतन प्रतिमाह तेरह हज़ार दो सौ चालीस रुपये निर्धारित किया गया है। वहीं इसके कुल एक रिक्त पद पर भर्ती के लिए विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी किया गया है और वर्ग की बात करें तो इस पद को अनारक्षित वर्ग में शामिल किया गया है। वहीं परामर्शदाता के एक पद को भी अनारक्षित वर्ग में शामिल किया गया है। ये जो भर्ती होगी वह जिला बाल संरक्षण इकाई महासमुंद के लिए होगी। वहीं अगला जो भर्ती है वह शासकीय बाल संप्रेक्षण गृह बरुंडा बाजार महासमुंद के लिए होगी, जिसका विवरण निम्न प्रकार से है। रिक्त पदों का नाम, पहला जो पद है वह है परामर्शदाता का, जिसके लिए एक मुश्त संविदा वेतन तेईस हज़ार एक सौ सत्तर रुपये प्रति माह निर्धारित किया गया है। पदों की संख्या इसमें एक है, जिसे अनारक्षित वर्ग में शामिल किया गया है। अगला जो पद है वह है परिवीक्षा अधिकारी, बाल कल्याण अधिकारी, केस वर्कर। इसके लिए एक मुश्त संविदा वेतन तेईस हज़ार एक सौ सत्तर रुपये प्रति माह निर्धारित किया गया है। वही पदों की जो संख्या है वह एक है, जिसे अनारक्षित वर्ग में रखा गया है। अगला जो पद है वह है हाउस फादर का। हाउस फादर के पद के लिए एक मुश्त संविदा वेतन चौदह हज़ार पाँच सौ चौंसठ रुपये निर्धारित किया गया है। वहीं पद संख्या की बात करें तो हाउस फादर के कुल एक अनुसूचित जनजाति एवं एक अनारक्षित रिक्त पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना जारी किया गया है। इस तरह से देखें तो हाउस फादर के कुल दो पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना निकाला गया है। अगला जो पद है वह है पैरामेडिकल स्टाफ का, जिसके लिए एक मुफ्त संविदा वेतन ग्यारह हज़ार नौ सौ उन्नीस रुपये प्रति माह निर्धारित किया गया है। एवं पद संख्या की बात करें तो पैरामेडिकल स्टाफ के कुल एक रिक्त पद पर भर्ती के लिए अधिसूचना जारी किया गया है, जिसे अनारक्षित वर्ग में शामिल किया गया है। वहीं अगला जो पद है वह है स्टोर कीपर सह लेखापाल का, जिसके लिए एक मुफ्त संविदा वेतन अट्ठारह हज़ार पाँच सौ छत्तीस रुपये प्रति माह निर्धारित किया गया है। वहीं पदों की संख्या की बात करें तो स्टोर कीपर सह लेखापाल के कुल एक रिक्त पद के लिए अधिसूचना निकाला गया है, जिसे अनारक्षित वर्ग में रखा गया है। अगला जो पद है वह है सहायक रसोइया का, जिसके लिए सात हज़ार नौ सौ चवालीस रुपये एक मुश्त संविदा वेतन प्रति माह निर्धारित किया गया है। वहीं पदों की संख्या की बात करें तो सहायक रसोइया के कुल एक रिक्त पद के लिए अधिसूचना निकाला गया है और इस पद को अनारक्षित वर्ग में रखा गया है। वहीं अगला जो पद है वह है हाउस कीपर का, तो हाउस कीपर के लिए एक मुश्त संविदा वेतन सात हज़ार नौ सौ चवालीस रुपये प्रति माह निर्धारित किया गया है और इसके कुल एक रिक्त पद पर भर्ती के लिए अधिसूचना जारी किया गया है, ओके, जिसे अनारक्षित वर्ग के अंतर्गत रखा गया है।
वहीं इस भर्ती अधिसूचना से संबंधित इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर ले तो उपरोक्त नियुक्ति छत्तीसगढ़ सिविल सेवा संविदा नियुक्ति नियम 2012 का नियमन के तहत होगा। उपरोक्त पदों की संख्या परिवर्तनीय हो सकती है अथवा अपरिहार्य कारणों से पद या पदों पर नियुक्ति स्थगित की जा सकती है तथा किसी प्रकार की सिफारिश करने वाले उम्मीदवार का आवेदन पत्र स्वमेव ही निरस्त माना जाएगा। वहीं विज्ञापन की विस्तृत जानकारी कार्यालय जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग महासमुंद के सूचना पटल पर एवं एनआईसी महासमुंद की website W W W dot Mahasamund dot G O V dot in पर भी देखी जा सकेगी। ओके, ये तो था कार्यालय जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग जिला महासमुंद छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जारी किए गए भर्ती अधिसूचना के संबंध में इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन। इससे रिलेटेड अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है वहाँ पर जा सकते हैं और इस भर्ती अधिसूचना से संबंधित पीडीएफ और आवेदन पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट जॉब अपडेट को लेकर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।